हेलो डियर स्टूडेंट्स, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Adarsh Institute Of English में। जैसा कि आपको पता है, क्लास इंटरमीडिएट शॉर्ट स्टोरी का जो आपका थर्ड लेसन है द Lost Child, इसका पार्ट वन कराया था, जो कि यहाँ तक पढ़ा दिया था फुटपाथ इन अ फील्ड। आज की वीडियो में इसके आगे देखते हैं। यहाँ से it was a powering mustard field, pale like melting gold, as it swept across miles and miles of even land, a river of yellow liquid light, ebbing and falling with each fresh eddy of wild wind, wild wind, and straying in places into broad, rich tributary streams, yet running in a constant sunny sweep towards the distant mirage of an ocean of silver light. बहुत लंबी पैसेज हो गई, बल्कि सेंटेंस हो गया एक। इट वाज, ये था, अब पावरिंग मीन शक्तिशाली, मस्टर्ड सरसों का फील्ड खेत। ये एक शक्तिशाली सरसों का खेत था, या कह सकते हैं ये एक लहराता हुआ सरसों का खेत था। पेल पीला था, लाइक तरह, मेल्टिंग पिघलते हुए गोल्ड सोने। ये ऐसा पिघल, ये ऐसा पीला था जैसे कि पिघलता हुआ सोना। एज जैसा कि इट स्वेप्ट ये बह जाता है, अक्रॉस पार मील्स एंड मील्स कई मील तक, ऑफ इवन लैंड मीन्स भूमि। और ये ऐसा पीला था जैसे कि पिघलता हुआ सोना और जो कि कई मील भूमि तक फैल गया हो। तो क्या मतलब हुआ, ये एक शक्तिशाली सरसों का खेत था जो कि पीला था, या ऐसा पीला था जैसे कि पिघलता हुआ सोना जो कई मील तक भूमि पर फैल गया हो। अ रिवर एक नदी, ऑफ येलो पीले, लिक्विड लाइट प्रकाश, मतलब या एक पीले द्रव की एक जो नदी, ईविंग गिरता हुआ, एंड फॉलिंग, ईविंग मीन्स होता है उठता हुआ, एंड फॉलिंग गिरता हुआ, विद ईच प्रत्येक, फ्रेश ताज़ा, ईडी मीन्स होता है हवा का भंवर, ऑफ वाइल्ड विंड जंगली हवा, एंड स्ट्रिंग और भटक रहा था, इन प्लेसेस स्थानों पर, इनटू ब्रॉड विस्तृत, रिच घने, ट्राइब्यूटरी मीन्स सहायक, स्ट्रीम्स धाराओं में, या धाराओं का मतलब उसकी हवा की धाराएँ। येट फिर भी रनिंग दौड़ रहा था, इन अ कांस्टेंट लगातार, सनी प्रसन्न, स्वीप टुवार्ड्स द डिस्टेंट स्वीप कह सकते हैं, साफ करना भी होता है, यहाँ जाकर पार करते हुए, पार करना, टुवार्ड्स की ओर, द डिस्टेंट दूर के, मिरेग, मिरेग मीन्स जैसे बोलते हैं मृग मरीचिका, of an ocean silver light. तो क्या हो जाएगा, अ रिवर एक नदी, of fresh yellow liquid light मतलब पीले प्रकाश की एक नदी, इविंग उठता हुआ, फॉलिंग गिरता हुआ, जो सरसों के पौधे या पेड़ थे वो उठते हुए और नीचे गिरते हुए गिर रहे थे। विद ईच प्रत्येक फ्रेश ताज़ा ईडी भंवर ऑफ वाइल्ड विंड जंगली हवा, या हवा के ताज़ा भंवर में वे सरसों के पेड़ ऊपर को उठ रहे थे और कभी नीचे गिर रहे थे, और ऐसा लग रहा था मानो कि पीले रंग की एक नदी हो। एंड स्ट्रिंग और वे भटक रहे थे, इन प्लेसेस स्थानों पर, और वे स्थानों पर भटक रहे थे। इनटू ब्रॉड विस्तृत, रिच घने, ट्राइब्यूटरी मीन्स सहायक स्ट्रीम्स धाराओं में, और विस्तृत धनी वो सॉरी विस्तृत घने सहायक धाराओं में वे इधर उधर जंगली हवा में भटक रहे थे। एट फिर भी रनिंग दौड़ते हुए दौड़ रहे थे, इन अ कांस्टेंट लगातार, सनी स्वीप सनी प्रसन्न स्वीप होता पार करते हुए, या कह सकते हैं धूप को पार करते हुए, टुवार्ड्स की ओर यानी वे आगे की ओर बढ़ रहे थे। The distant मिरेग, मिरेग कभी बताया था, मृग मरीचिका या राक्षस कह सकते हैं, ऑफ एन ओशियन महासागर, ऑफ सिल्वर लाइट चांदी के प्रकाश, जैसे कि चांदी के प्रकाश में एक बहुत बड़ा राक्षस हो या दूरी पर बहुत बड़ा राक्षस हो उसके समान चमक रहे थे। या फिर से देखते हैं यहाँ से, एट फिर भी रनिंग दौड़ रहे थे, इन अ कांस्टेंट लगातार, सनी धूप फिर भी लगातार वे धूप में दौड़ रहे थे, स्वीप साफ करते हुए, टुवार्ड द डिस्टेंट मिरेग पर दूर के मृग मरीचिका को पार करते हुए प्रसन्नतापूर्वक दौड़ रहे थे, of an ocean silver light एक चांदी के प्रकाश के समुद्र में दौड़ रहे थे। वेयर इट एंडेड जहां इनका अंत हुआ, जहां पर सरसों के पेड़ों का अंत हुआ या जहां पर ये समाप्त हुए। ऑन वन साइड एक तरफ, जहां पर ये पेड़ एक तरफ समाप्त हुए, स्टूड खड़ा हुआ था, अ क्लस्टर गुच्छा, अब लोग कम, मड मिट्टी, वाल्स दीवार, हाउसेस घर, मतलब बहुत कम कीचड़ की दीवारों के जो घर थे, जहां पर उन पेड़ों का या सरसों का समापन हुआ, अंत हुआ, वहां पर एक तरफ कम मिट्टी की दीवारों के हाउस थे, उनका एक गुच्छा था, यानी बहुत सारे झुरमुट था या बहुत सारे या मिट्टी की दीवारों के जो घर बने हुए थे बहुत सारी संख्याओं में थे। थ्रोन इंटू रिलीफ आराम मिला, बाई ये डेंस होता है घनी, क्राउड मीन्स भीड़, ऑफ येलो पीले, रॉड पोशाक पहने हुए, मेन लोग एंड वुमेन नारियाँ, जो कि पीले पोशाक पहने हुए लोग थे और नारियाँ थी, उनकी भीड़ थी, घनी भीड़ थी। फ्रॉम विच जहाँ से arose a high pitch second, जहाँ से एक तेज अनुक्रम में आवाज़ उठी।
विस्लिंग होता है सीटी बजाने की आवाज़, और क्रिकिंग, क्रेकिंग मीन्स चुरचुराहट की आवाज़, स्क्वीकिंग मीन्स चूचू की आवाज़, रोरिंग मीन्स दहाड़ने की आवाज़, ह्यूमिंग होता है भुनभुनाने की आवाज़। तो क्या मतलब हुआ कि यहाँ से जहाँ पर उन पेड़ों का अंत हुआ, सरसों का अंत हुआ, एक तरफ बहुत कम मिट्टी की दीवारों के जो बने हुए घर थे उनका एक गुच्छा था या बहुत सारा झुंड था, बहुत सारी संख्या में घर बने हुए थे, जिससे कि आराम मिला। और देखा कि बहुत घनी भीड़ थी जिसमें पीले कपड़े पहने हुए लोग थे और नारियाँ थीं, जहाँ से बहुत उच्च अनुक्रम में आवाज़ उठी या उच्च क्रम में सीटी बजाने की आवाज़ आई, चुरचुर की आवाज़ आई, चेचे की आवाज़ आई, दहाड़ने की आवाज़ आई, ह्यूमिंग भुनभुनाने की या मक्खियों के या मधुमक्खियों के भुनभुनाने की आवाज़ आई। इसके बाद आगे है नॉइजेज शोर, स्वीपिंग साफ करने के, अक्रॉस आर पार, या स्वीपिंग हो जाएगा पार करते हुए, अक्रॉस द ग्रोव्स होता है पेड़ों का झुंड, पेड़ों के झुंड को पार करते हुए, to the blue sky, blue throated sky, blue Neela, throated गला, स्काई आकाश, या कह सकते हैं नीला आकाश, लाइक द बीड, लाइक समान द बीड होता है भयानक, स्ट्रेंज विचित्र, साउंड आवाज ऑफ शिवा मतलब शिवशंकर जी, मेड पागल, लाफ्टर हंसी। मतलब ये सारी आवाज़ें भी आई थी, चुरचुर की आवाज़, चेचे की आवाज़, सीटी बजाने की आवाज़, भुनभुनाने की आवाज़, शोर शराबा, और पेड़ों का जो झुंड था उससे लोगों के आर पार या पार करते हुए जो उसकी आवाज़ थी, ये सब आवाज़ नीले आकाश की ओर एक विचित्र विचित्र और भयानक तरह से उठी, जैसे कि शिवा के पागलपन की हंसी आती है या हंसी की हंसी का शोर शराबा होता है। इतना हो जाएगा। उसके बाद आगे है the child looked up to his father and mother saturated with the shrill joy and wonder of this vast glory and feeling that they too bore the evidence of this pure delight in their faces. He left the footpath and plunged headlong into the field, prancing like a young colt, his small feet timing with the fitful gust of wind that came rich with the fragrance of more distant fields. The child बच्चे ने लुक्ड अप देखा टू हिज अपने फादर पिता की ओर एंड मदर माता की ओर। लड़के ने अपने पिता की ओर और अपने माता की ओर देखा। सैटुरेट होता है, सैटुरेट होता है तरबतर यानी भर गया। विश्रिल तीखे, जॉय आनंद एंड वंडर आश्चर्य, और वह तीखे आनंद और आश्चर्य से भर गया ऑफ दिस वास्ट ग्लोरी इस विशाल शान शौकत की, और वह इस विशाल शान शौकत की तीखे आनंद और आश्चर्य से भर गया जब उसने अपने माता पिता को देखा, या कह सकते हैं बच्चे ने अपने माता पिता को देखा और वह अपनी इस विशाल शान शौकत के तीखे आनंद और आश्चर्य से भर गया, तरबतर हो गया। एंड फीलिंग्स, और ये फीलिंग अनुभव कर रहा था और ये महसूस कर रहा था that they to की वे भी बोर पहन लें द एविडेंस प्रमाण ऑफ दिस प्योर पवित्र डिलाइट आनंद का इन देयर फेसेस चेहरे पर। और ये वह ये अनुभव कर रहा था कि उसके माता पिता भी अपने चेहरे पर इस पवित्र, इस पवित्र आनंद के प्रमाण को ओढ़ लें या पहन लें या धारण कर लें। ही लेफ्ट, उसने छोड़ दिया द फुटपाथ, फुटपाथ एंड प्लंग्ड प्रवेश किया हेड लॉन्ग तेजी से इनटू द फील्ड खेत में। उसने फुटपाथ छोड़ दिया और बड़ी तेजी से खेत में प्रवेश किया। प्रेंसिंग फुदकते हुए लाइक ए यंग मतलब छोटा, कोल्ट मीन्स बछेड़ा या घोड़े का बच्चा। हिज स्मॉल फीट उसके छोटे छोटे पैर, टाइमिंग तय कह सकते हैं सुर ताल मिला रहे थे, ताल मिलाना। विद द फिटफुल गस्ट होता हवा के झोंके और विंड हवा। दैट केम जो आते थे या आए, रिच घने, विद द फ्रेग्रेंस सुगंध के साथ और मोर अधिक डिस्टेंट दूर की फील्ड्स खेतों में। तो क्या मतलब हुआ कि उसने फुटपाथ छोड़ दिया और एक खेत में तेजी से प्रवेश किया, फुदकते हुए एक युवा या छोटे से बछेड़ा की तरह उसके छोटे-छोटे पैर हवा के साथ सुरताल मिला रहे थे, जो कि हवा काफ़ी दूर के खेतों से सुगंध के साथ आ रही थी। उसके बाद आगे है a group of dragon flies were bustling about on their gaudy purple wings, intercepting the flight of a lone black butterfly in search of sweetness from the flowers. तो क्या मतलब हो जाएगा, अ ग्रुप, ग्रुप मीन्स होता है समूह, ऑफ ड्रैगन फ्लाइज होता है टिड्डियों का झुंड, बर बस्टलिंग, बस्टलिंग मीन्स हलचल पैदा कर रहे थे, अबाउट इधर उधर, ऑन देयर अपने, गॉडी मीन्स भड़कीले, पर्पल बैगनी, विंग्स पंखों से। एक टिड्डियों का झुंड जो कि अपने भड़कीले बैगनी पंखों से इधर उधर हलचल पैदा कर रहे थे। इंटरसेप्टिंग बाधा डालना या बाधित करना, और वे बाधा डाल रहे थे। द फ्लाइट होता है, फ्लाइट मीन्स उड़ान होती है, और वे उड़ान पर बाधा डाल रहे थे। ऑफ अ लॉन अकेली, ब्लैक काली, बटरफ्लाई तितली, और वह एक अकेली काली तितली की उड़ान में बाधा डाल रहे थे। इन सर्च ऑफ स्वीटनेस जो कि मिठाई की खोज में थी, फ्रॉम द फ्लावर्स फूलों से, या जो फूलों से मिठाई की खोज में थी। तो पूरी लाइन का अर्थ हो जाएगा एक टिड्डियों का झुंड जो कि अपने भड़कीले बैगनी पंखों से हलचल पैदा कर रहे थे या हलचल पैदा कर रहे थे।
उन्होंने एक काली तितली जो कि अपनी मिठाई, जो कि फूलों से मिठाई की खोज में थी, उसके लिए बाधा पैदा कर रहे थे। The child followed them in the air with his gaze. The child बच्चे ने फॉलोड अनुसरण किया या पीछा किया, देम उनका। बच्चे ने उन सब का पीछा किया, किन का? टिड्डियों का। बच्चे ने उन सब का पीछा किया इन the air हवा में। विद his gauge होता है अपने घूरने के साथ साथ। बच्चे ने अपने घूरने या नज़र के साथ उन सब का पीछा किया। टिल तक वन ऑफ देम उनमें से एक वुड फोल्ड, फोल्ड मीन्स मोड़ना, इट्स विंग्स अपने पंख एंड रेस्ट आराम करे, जब तक कि उनमें से एक ने अपने पंख न मोड़ लिए और आराम न करने लगी। जब तक उनमें से एक ने अपने पंखों को न मोड़ लिया और आराम न करने लगी, तब तक लड़के ने अपनी घूरती हुई नज़र के साथ उन सबका पीछा किया। एंड और ही वुड ट्राई, और उसने वह प्रयास करेगा टू कैच से पकड़ने का, और वह बच्चा इन्हें पकड़ने का प्रयास भी करेगा। बट लेकिन, या कह सकते हैं he would try to catch it, वह इसे पकड़ने का प्रयास किया करता था। But it would go fluttering flapping up into the air when he had almost caught in his it in his hands. तो क्या मतलब हुआ? बट लेकिन इट ये वुड गो, अ, चली जाया करती थी। फ्लटरिंग मीन्स फड़फड़ाना, फ्लैपिंग मीन्स फ्लैपिंग हो जाएगा, जैसे ये तो होता है फड़फड़ाना, और फ्लैपिंग और ये कह सकते हैं तितली का फड़फड़ाना, दोनों का मतलब फड़फड़ाना हो जाएगा। अप इनटू the air हवा में। व्हेन जब ही हैड उसने ऑलमोस्ट लगभग कॉट पकड़ लिया इट इसे इन हिज अपने हैंड्स हाथों में, लेकिन ये हवा में फड़फड़ाते हुए चली जाया करती थी जब उसने अपने हाथों में इसे पकड़ने का प्रयास किया, या जब उसने अपने हाथों में इसे पकड़ने का प्रयास किया या प्रयास करता था, तब वह हवा में इधर उधर उड़ जाती थी या फड़फड़ाया करती थी। One bold black bee, one एक, वन एक बोल्ड बहादुर ब्लैक काली बी मधुमक्खी, एक बहादुर काली मधुमक्खी। Having evaded capture, having evade, evaded हो जाएगा बच निकली, कैप्चर पकड़ से, एक बहादुर काली मधुमक्खी उसकी पकड़ से बच निकली। सॉट टू प्रयास किया, टेम्प्ट आकर्षित करने का, हिम उसे, उसने उसे आकर्षित करने का प्रयास किया, बाई विनिंग घूमते हुए, राउंड चारों ओर, his ear उसके कान के, उसके चारों तरफ कान के, उसके कान के चारों तरफ घूमते हुए। एंड नियरली और लगभग, सेटल्ड बैठने वाली थी, बैठ गई थी, ऑन हिज लिप्स उसके होठों पर, और लगभग उसके होठों पर बैठ गई थी। व्हेन जब हिज मदर उसकी माँ ने गेव दिया, आ कॉशनरी होता है सतर्क वाली कॉल आवाज़, come child come, come on to the footpath. तो एक काली मधुमक्खी जो कि उसकी पकड़ से बच निकली, उसने उसके कानों के चारों ओर घूमते हुए उसे आकर्षित करने का प्रयास किया और लगभग उसके होंठों पर बैठने वाली थी जब उसकी माँ ने एक सतर्क वाली आवाज़ लगाई, कम चाइल्ड कम, आजा बच्चे आजा, मतलब आओ बच्चे आओ, कम ऑन आओ, टू द फुटपाथ, फुटपाथ पर आओ और फुटपाथ पर चलो। He ran towards his parents gaily and walked abreast of them for a while, being however soon left behind, attracted by the little insects and worms along the footpath that were teeming out from the from their hiding places to enjoy the sunshine. क्या मतलब हुआ? ही रैन वह दौड़ा, टुवार्ड्स की ओर, हिज अपने पेरेंट्स माता पिता की ओर, वह अपने माता पिता की ओर दौड़ा, गैली प्रसन्नतापूर्वक, एंड और वाक्ड चला, एवरेस्ट साथ साथ, ऑफ देम उनके, फॉर अ वाइल कुछ समय के लिए। वह बड़ी प्रसन्नतापूर्वक अपने माता पिता की तरफ दौड़ा और कुछ देर तक उनके साथ चला। हाउएवर बीइंग हाउएवर फिर भी, सून शीघ्र लेफ्ट बिहाइंड पीछे, फिर भी पीछे छूट गया। अट्रैक्टेड आकर्षित हुआ था, ये पैसे बात हो जाएगी, बीइंग लग गया, बाय द लिटिल इंसेक्ट होता है कीड़े, एंड वॉर्म्स मकोड़े, और छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों की ओर आकर्षित हुआ, अलोंग किनारे, द फुटपाथ फुटपाथ, और फुटपाथ के किनारे छोटे मोटे या छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों की ओर आकर्षित हुआ। दैट वर जो टीमिंग आउट बाहर आ रहे थे, फ्रॉम देर अपने हाइडिंग छिपे हुए प्लेसेस स्थानों पर, टू एंजॉय आनंद लेने के लिए, द सनशाइन धूप का, जो कि अपने छुपे हुए स्थान से बाहर निकल कर आ रहे थे सूर्य का आनंद लेने के लिए। तो पूरा अर्थ देखते हैं। वह बड़ी प्रसन्नतापूर्वक अपने माता पिता की तरफ दौड़ा और कुछ देर तक उनके साथ चला, फिर भी वह पीछे छूट गया था और कुछ छोटे मोटे कीड़े मकोड़े की ओर आकर्षित हुआ था जो कि फुटपाथ के किनारे थे, जो सूर्य का आनंद लेने के लिए अपने छुपे हुए स्थानों से बाहर आ रहे थे। Come child come, his parents called from the shade of a grove where they had seated themselves on the edge of a well. Come child come, आजा बच्चे आजा, या आओ बच्चे आओ। हिज पेरेंट्स उसके माता पिता ने, कॉल्ड पुकारा, द शेड छाया से, ऑफ ए ग्रोव होता है पेड़ों का झुंड, पेड़ों के झुंड से, वेयर जहाँ पर, दे हैड वे सीटेड बैठ गए थे, देमसेल्फ स्वयं, ऑन द एज किनारे पर, ऑफ ए वेल कुएं के, जहाँ पर वे एक कुएं के किनारे पर बैठ गए थे। आओ बच्चे आओ, उसके माता पिता ने एक पेड़ों के झुंड के नीचे छाया, छाया से बैठकर आवाज़ लगाई, जो कि एक कुएं के किनारे पर साथ साथ बैठे हुए थे।
ही रैन वह दौड़ा, टुवार्ड्स की ओर, देम उनकी, वह उनकी ओर दौड़ा। तो आओ बच्चे आओ, उसके माता पिता ने एक पेड़ के झुंड की छाया से उसे आवाज़ लगाई, जो कि या वे एक कुएँ के किनारे पर स्वयं बैठ गए थे। ही रैन टुवार्ड्स देम, वह उनकी तरफ दौड़ा या वह लड़का अपने माता पिता की तरफ दौड़ा। तो ये आपका लेसन देम यहाँ तक हो गया। नेक्स्ट वीडियो में यहाँ से देखेंगे एन ओल्ड बनियान ट्री। आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.